हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। गाइस टेन टेन का पोर्टल स्टार्ट हो चुका है। क्या एनर्जीज हैं टेन टेन के पोर्टल पर आपके पर्सन के अंदर? सबसे पहले तो जब आप हाई वाइब्रेशन में रहते हैं, हाई वाइब्रेशन में रहना कैसे कैसे रहें हाई वाइब्रेशन में? जो चीज़ आपको अच्छी लगती है वो करो, जो चीज़ आपको सर्व नहीं कर रही है उससे अपना दिमाग हटा लो, ठीक है। आपको म्यूज़िक सुनना अच्छा लगता है, आपको होली बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है, तो कम से कम एक घंटा आप उसको दीजिए। डांस करना अच्छा लगता है तो एक घंटा उसको दीजिए। वाइब्रेशन आपके अपने आप ही एनर्जी आपकी पॉजिटिव वे में शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो जितना आप हाई वाइब्रेशन में रहोगे और कुछ भी आप सोचते हो अपने मन में अच्छी चीज़ें कि आपकी विश पूरी हो तो होगी, और विश पूरी होगी नहीं होगी यही पहले मन में आ जाएगा तो नहीं होगी। चलिए, ये चीज़ है कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या है कि ऐसे करो, five into double five technique, ये सब आपके अंदर ही वो टेक्निक ऑलरेडी होती है, ठीक है ना। तो जब आप अच्छा सोचते हो, ग्रैटिट्यूड में रहते हो, तो वो चीज़ आपको मल्टीप्लाई होके मिलती ही मिलती है, ठीक है ना। तो चलिए, तो इसी हाई वाइब्रेशन के साथ, एक पॉजिटिविटी के साथ हम ये रीडिंग शुरू करते हैं। ओके, ओके, मतलब यूनिवर्स, डिवाइन एंजल्स, आपकी पर्सन की एनर्जी क्या है, क्या उनके दिमाग में चल रहा है, देखेंगे। जो भी आएगा, जो भी एंजल्स गाइड करेंगे, ठीक है ना। Passion ignite, intuition, heart chakra, movement, choices, decisions, love begins, wow, challenges, spiritual strength, very nice. Ten ten की एनर्जी है ना, तो एक पोर्टल यानी एक गेट खुल चुका है यूनिवर्स की तरफ से। आपको एंटर होना है और इस एंटर होने से पहले आपको किस एनर्जी में आना है, तो आपके पर्सन की भी क्या एनर्जी है ये हम देख रहे हैं।
Awareness, suffering in silence. तो फ़िलहाल जो उनकी लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है ये है मेजर अरकाना। अवेयरनेस में तो उनको आना ही है और वो आ, आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मेजर अरकाना से तीन कार्ड आ चुके हैं। बॉटम ऑफ द डेक ट्रम्प यानी द चैरियट, इंट्यूशन यानी कि द हाई प्रेस्टेस, एंड चक्रास में आपका आया हार्ट चक्रा। आपके पर्सन का हार्ट चक्रा हील हो रहा है गाइस। सबसे पहले आपके पर्सन का हार्ट चक्रा हील हो रहा है और वो अब जो बैलेंस कर कर चल रहे थे अपनी लाइफ को, डिसीज़न नहीं ले पा रहे थे और उनके सामने मल्टीपल चॉइसेस थी, क्या जो भी है, लेकिन उनको एक एक पर टिकना था। तो अब उनकी जो इंट्यूशन है वो अब काम कर रही है, इनर वॉइस को सुन रहे हैं एक तरह से, ठीक है ना। तो क्या सुनेंगे वो, क्या सुन रहे हैं, इंट्यूशन उनकी क्या कहाँ पे काम कर रही है, अपनी इनर वॉइस को कैसे सुन पा रहे हैं वो, इस, ये सुन पा रहे हैं कि स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ उनको दी जा रही है। परेशान है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, अकेला फील कर रहे हैं, ऐसा हर्मिट मोड पर है, सॉलिट्यूड में है, सफरिंग इन साइलेंस यानी कि बिल्कुल अकेले बैठे हैं, यानी नाइन ऑफ सॉर्ड्स की भी एनर्जी में है, यानी कि परेशानियां तो फ़िलहाल है उनकी लाइफ में, क्योंकि वो हीलिंग जो प्रोसेस है उनका चल रहा है, है ना। हीलिंग एक दिन में तो होती नहीं है, तो इसीलिए जो चीज़ें सरफेस होती हैं उसमें आदमी गड़बड़ा जाता है, आदमी हिल जाता है, ये क्या, ये क्या चीज़ें हैं, ये क्या हो रहा है मेरे साथ, अचानक से सब कुछ ठीक था, ये सब क्या हो रहा है, लोग आके ट्रिगर कर रहे हैं, मेरी एनर्जी कर, ख़राब हो रही है, मेरी, मेरी जो सोच है वो एक नेगेटिव हो रही है, और ये कि सब मैं कुछ तय क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, या मैं कुछ इन चीज़ों से डील क्यों नहीं कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ, जैसे भी आप देख रहे हो। देखिए आप <laughs> जो लोग बोलते हैं ना, आप अटक अटक के बोलते हो। देखो गाइस यहाँ पे क्या होता है ना, जब हम रीडिंग करने बैठते हैं, सारी पूरी हम अपनी जिनको भी इन्वोक करते हैं अपनी डिवाइन पावर्स को, तो वो डाउनलोड करते हैं हमें, साइकिक रीडिंग होती है। तो उसमें क्या होता है कि कुछ चीज़ें होती हैं एकदम से बता दे, तो उसमें आदमी अटक जाता है। तो आपको जज नहीं करना है, ये भी बड़ा इशू होता है कि आप किसी को जज कर रहे हो एक तरह से, तो जज नहीं करना है गाइस बिल्कुल भी। ओके, आई बात समझ में? आपको देखना है, जब आप टैरो रीडर बनोगे ना तब पता चलेगा आपको, जब आप रीडिंग करोगे, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, जज नहीं करना चाहिए, ठीक है। ओके, जो भी डिवाइन यहाँ पे आ, ये एनर्जीज यहाँ पर आती हैं, आप लोगों की आती हैं, जो भी कि कैसे आती हैं, क्या है, वो सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। हम बताना कुछ चाहते हैं, हम कुछ नहीं करते हैं, वो नहीं कि मेरे थ्रू बस बताया जा रहा है, आप ये इतना समझ लो। प्रकृति जो संदेश दे रही है वो मेरे थ्रू दे रही है, समझ रहे हो? तो ये बात है। तो आपको अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं तो आपको जज नहीं करना है, ठीक है ना। पैशन इग्नाइट, आपका पर्सन एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, एक नई शुरुआत आपके पर्सन की ज़िंदगी में आ रही है। एक नई शुरुआत कैसे, कि किस, किसी भी तरीके से न्यू बिगनिंग उनकी जैसे लाइफ में जैसे ग्रोथ होना या <clears throat> अपने अपनी लाइफ को लेके पैशनेट होना, जैसे भी वो अपनी लाइफ में चल रहे हैं, आपके कनेक्शन को लेके पैशनेट होना, है ना, ये चीज़ें हैं। बट उनकी लाइफ में स्टिल चैलेंजेस हैं, फाइनेंशियली, मटेरियल चेंजेस, क्योंकि अचानक से वो सब काम अच्छा चल रहा था, अचानक से लॉस में आ गए हैं, मनी से रिलेटेड कुछ भी लॉस हो सकता है, तो कुछ यहाँ पर ऐसा है। लेकिन अभी बहुत ही ज़्यादा पैशनेट दिख रहे हैं अपने काम को लेके, अपने वर्क को लेके, ठीक है ना। और सबसे बड़ी बात है आपके कनेक्शन को लेके भी बहुत ही पैशनेट यहाँ पर लग रहे हैं। मटीरियल हार्वेस्ट, सबसे पहला ही कार्ड आया है नाइन ऑफ पेंटिकल्स का है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स का मतलब ये है कि वो काफ़ी अपने ऊपर मेहनत कर रहे हैं और इस चीज़ को, इस चीज़ में वो उनकी ग्रोथ भी हो रही है, उनको सफलता भी मिल रही है, ठीक है। लव बिगिंस, इसी के नीचे लव बिगिंस है, यानी कि दो चीज़ें हैं यहाँ पर, अपनी ग्रोथ पर भी फोकस्ड है, पूरी तरह से उनको हेल्प मिल रही है। बट कुछ ना कुछ कुछ लोगों की लाइफ में अभी चैलेंजेस हैं बाकी, है ना। हर एक की एनर्जी एक जैसी तो नहीं हो सकती है, किसी की शुरुआत हो रही है, किसी की नहीं हो रही है, किसी की कम, किसी की ज़्यादा, ऐसा होता है ना। तो लव बिगिंस, लव बिगिंस का मतलब है कि एक नई शुरुआत। एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, यानी कि प्यार में भी एक नई शुरुआत करेंगे और अपनी लाइफ में एक नई ग्रोथ लेकर आ रहे हैं हर लाइफ के एरिया में, है ना। तो यहाँ पर ये एनर्जी है। स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ उनकी, ईश्वर उनके साथ है, यूनिवर्स उनके साथ है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, अगर वो अकेले भी हैं, लड़ रहे हैं और बिल्कुल भी <clears throat> हार नहीं मान रहे हैं, तो ईश्वर उनके साथ है, प्रोटेक्शन उनके साथ है, है ना। वो अकेले नहीं है, ईश्वर एंजल्स उनके साथ है, ठीक है ना। यहाँ पे द चैरियट का कार्ड है, हार्ट चक्रा, हार्ट चक्रा यानी कि उनके हार्ट चक्रा पे काम किया जा रहा है। अगर उनका हार्ट चक्रा हील हो रहा है तो वो किसके लिए हो रहा है? उनका हार्ट चक्रा अगर बैलेंस में नहीं था एनर्जीज, तो उनके जो भी वुंड्स थे वो हील किए जा रहे हैं ताकि वो आपकी तरफ रुख कर सके। आई बात समझ में? स्पिरिचुअल वे में भी, क्योंकि आप एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में है, एक डिवाइन कनेक्शन में हो, आप एक दूसरे के डिवाइन काउंटर पार्ट हो, तो इसलिए वो आपके टूवर्ड्स आते हुए दिख रहे हैं। सेलिब्रेशन आ रहा है गाइस, क्योंकि वो अब एक चीज़ को चूज़ करने वाले हैं।
जो उनका दिमाग कभी जगलिंग कर रहा था तो अब थोड़ा सा पीस में आने वाले हैं। और ये जो ये जो टाइम आ रहा है ना आगे आने वाला, इसमें ये सेलिब्रेशन मुझे दिख रहा है। बिल्कुल, आपके साथ वो सेलिब्रेट करेंगे। आई बात समझ में? और ये जो प्यार की सौगात है, ये जो यूनिवर्स की तरफ से ये जो गिफ्ट है वो आपके लिए है, है ना? क्योंकि ये जो एनर्जी है ना टेन टेन पोर्टल की, आप स्पिरिचुअल कनेक्शन में है तो गाइज आपका पर्सन आपसे क्यों नहीं मिलेगा? आपका पर्सन आपसे बात करना नहीं चाहता है, वो तो थर्ड पार्टी में ये है वो है, उनकी तरफ ध्यान ना देके आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए ना, आपके अंदर क्या कमियां हैं। आप अगर किसी को जज कर रहे हो तो आपका पर्सन आपको जज नहीं करेगा, बिल्कुल करेगा। अगर आप किसी को जज कर रहे हो किसी भी तरीके से, अपने परिवार में, अपने मेंटोर को, आप किसी को भी, आप कहीं भी जज कर रहे हो तो आपका पर्सन भी आपको जज करेगा। वो एनर्जी आप ही के अंदर आ, भरी हुई है, उसको रिलीज़ करो, ठीक है। आप कहते हो मैम ऐसे नहीं बोलना चाहिए, नहीं भाई, अगर मैंने आपकी बात को नहीं समझाया तो मैं तो अपना कर्मा खराब कर रही हूँ ना, मैं तो आपको यहाँ पे समझाने के लिए बैठी हूँ, है ना। और हम सबके अंदर होता है, हम सब बोलते हैं हम बहुत अच्छे हैं, हमारे अंदर कोई कमी नहीं है, ऐसा नहीं होता है। भगवान भी ये चीज़ एक्सेप्ट करते हैं कि यस, कभी-कभी भगवान भी तो गलत हो सकते हैं, वो भी तो एक्सेप्ट करते हैं, तो हम तो मामूली इंसान हैं। तो अपनी चीज़ों को एक्सेप्ट करके चलो कि हमारे अंदर ये चीज़ है तो हम इसको रिलीज़ करेंगे। वो गंदगी है उसको निकालो ना भाई, क्यों उसको अपने अंदर रखा हुआ है, है ना? वो आपको परेशानी करेगी, है ना। ओके, तो ये बात है। आपका पर्सन अवेयरनेस में आ रहा है, यानी कि सब चीज़ें पता चल रही है, उसको ये पता चलनी ही चलनी है, ठीक है। और ये जो एट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, वो मेहनत कर रहे हैं अपने ऊपर, इस लाइट की तरफ को बढ़ रहे हैं, वो उनको वो मेहनत जानते हैं वो करना, ठीक है। क्योंकि उनको जब थोड़ा सा भी उनको पुश मिलता है ना डिवाइन की तरफ से, तो वो अपने ऊपर काम करते हैं, ठीक है। तो आपका पर्सन भी इस लाइट की तरफ को बढ़ रहे हैं, एक पॉजिटिव मोमेंट फॉरवर्ड, बिल्कुल एक पॉजिटिविटी की तरफ को बढ़ रहे हैं। और जितना भी उनका दिल टूटा हो, जितना भी उनको रिजेक्शन फील हुआ हो, फियर हो, कुछ भी किसी भी तरीके से, वो उस एनर्जी से बाहर निकलेंगे, क्योंकि वो अपनी इनर वॉइस पे काम कर रहे हैं, अपनी आत्मा की सुन रहे हैं, अपने दिल की सुन रहे हैं। उसके बाद ही इंट्यूशन, यानी इसके बाद ही हार्ट चक्र है, अपनी दिल की सुनेंगे वो। जो भी चीज़ है उसको अब समझ लेंगे। अब आने वाले ये जो पोर्टल की एनर्जी है ना, इसमें बहुत सारे शिफ्ट्स आ रहे हैं आपके पर्सन के अंदर। आप एक स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, आई बात समझ में? तो ये बात है। टैरो से भी देख लेते हैं।
यस, ये नेगेटिव फ़ेज़ उनका ख़त्म हो रहा है, स्पिरिचुअल वे में आगे बढ़ रहे हैं, बिल्कुल स्पिरिचुअल वे में आगे बढ़ रहे हैं। किंग ऑफ वॉन्ड्स अपनी अंदर की जो शक्ति है उसको पहचान रहे हैं गाइस, क्योंकि आप अपने ऊपर काम कर रहे हो तो आपके टूवर्ड्स वो बढ़ रहे हैं, आपकी लाइट की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। यस, वो अभी बता नहीं रहे हैं, पीस में है बट चीज़ों को, लेकिन आपको बहुत मिस कर रहे हैं। ये पास्ट लाइफ कनेक्शन है, नो डाउट, ठीक है, आपको मिस कर रहे हैं। द हैंग्ड मैन थोड़ा सा अभी डिले है उनकी तरफ से, बट वो अपनी चीज़ों को सॉर्ट आउट कर, देखो नाइन ऑफ सॉर्ड्स की मैंने बोला था ना एनर्जी है, नाइन ऑफ सॉर्ड आ गया। तो यहाँ पर क्या है कि अभी उनकी चीज़ें अभी ठीक है, आ, होंगी, बट हील हो रही हैं चीज़ों को, उनको समझने देना है। फोर ऑफ सॉर्ड्स यानी कि उन्होंने पूरी तरह से सरेंडर कर दिया है अपने इस प्यार को, अपने इस कनेक्शन को भगवान पे सरेंडर कर दिया है, क्योंकि एस ऑफ कप्स वो जानते हैं कि ये अनकंडीशनल लव की एनर्जी है और मेरा पर्सन मुझे प्यार करता है, वो जानते हैं और बिल्कुल मैनिफेस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, बिल्कुल मैनिफेस्ट करते हैं, क्योंकि वो बहुत ही स्पिरिचुअल होते हैं, ऐसा नहीं है, बट कुछ लेयर्स उनकी थ्री डी की हो जाती है ऊपर, लेकिन उससे वो निकलेंगे बाहर और ये जो चीज़ है पॉजिटिव वे में वो जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो उनकी विश पूरी होगी। नाइन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी, अबंडेंस उनकी लाइफ में आ रही है गाइस, लेकिन अभी करंट जो टेम्परेरी सिचुएशन है उनकी थोड़ी सी अभी हिली हुई है, उससे बाहर निकलेंगे ही निकलेंगे। कम्युनिटी को सर्व करने के लिए वो, आपको कम्युनिटी को सर्व करना है और आपके पर्सन भी कम्युनिटी को सर्व करने के लिए रेडी हैं, वो करते हैं कम्युनिटी को सर्व। अनलिमिटेड पोटेंशियल आपके अंदर है गाइस, उसको पहचानो। एनर्जी बिल्कुल आप एक डिवाइन एनर्जी से कनेक्टेड होते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पर्सन भी फोकस, यहाँ पर फोकस उनका अपने ऊपर है टोटली, और डिवाइन की एनर्जी से कनेक्ट हो रहे हैं गाइस। एनलाइटनमेंट, बिल्कुल डिवाइन की एनर्जी से कनेक्ट होना यानी कि एनलाइटनमेंट की तरफ को बढ़ना। पर्सनल पावर्स उनकी आ रही हैं, पर्सनल पावर्स क्या डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी में आ रहे हैं वो। रिलेशनशिप, जो भी रिलेशनशिप उनके आ, कुछ आ, दिक्कतें थी वो भी ख़त्म हो रही हैं यहाँ पर। पेशेंस रखा हुआ है उन्होंने, आपको भी पेशेंस रखना है यहाँ पर। कन्फर्म सॉरी कंफर्मेशंस यानी कि एंजल नंबर अगर आपको ट्वेल्व ट्वेल्व दिख रहा है, इलेवन इलेवन दिख रहा है या कुछ भी टू वन टू दिख रहा है, तो ये मतलब है कि हारमोनी में आना, ठीक है, एक नए पोर्टल की तरफ, एक नए गेट की तरफ, एक नए नई क्लास की तरफ बढ़ रहे हो आप, एक क्लास से दूसरी क्लास में जंप कर रहे हो, ठीक है। प्रोटेक्शन बिल्कुल आपको, हाँ, किसी भी तरीके से कोई भी अगर आ, कोई भी नेगेटिविटी है उससे आप प्रोटेक्टेड हो, नो डाउट।
आपके अंदर की जो पावर्स हैं वो रिवील होंगी गाइस, और आपके पर्सन भी इस चीज़ को फील कर पा रहे हैं कि यस, ये कोई नॉर्मल चीज़ नहीं हो रही है मेरे साथ, ये कुछ अलग ही हो रहा है और उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। देखो आपके पर्सन के अंदर की जो divine feminine, distorted divine feminine, distorted feminine energy है वो हील हो रही है, क्योंकि वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, आप उनको अट्रैक्ट कर रहे हो, तो वो हील होगी क्योंकि <laughs> द सेक्रेड वुमेन, क्योंकि आप एक बहुत ही डिवाइन सोल है, आपका पर्सन ये जानता है। तो आपके पर्सन, आपके अंदर वो चीज़ हील हुई है तो आपके पर्सन के अंदर भी वो हील हो रही है। कमिटमेंट, वो बिल्कुल कमिटमेंट देंगे ही देंगे, डोंट वरी। लेकिन ये बता दूँ, बहुत ही स्पिरिचुअल सेक्रेड कनेक्शन है आपका। कंपैटिबिलिटी हमेशा आता है, आप दोनों एक दूसरे के कंपैटिबल हो, आपका पर्सन भी जानता है। सेरेंडिपिटी नसीब पर अभी उन्होंने छोड़ रखा है, लेकिन अभी उनको जैसे ही वो हील होंगे इस चीज़ को समझ जाएंगे, क्योंकि अभी उन्हें इनर पीस की ज़रूरत है। अभी तो वो इस चीज़ को ढूंढ रहे हैं, क्योंकि इस चीज़ के लिए वो बहुत प्रयत्न कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, और ये मेहनत उनके रंग लाएगी, क्योंकि आप बहुत ही प्यारे हो, क्योंकि आपको सोच के उनकी वाइब्रेशन हाई हो जाती है, ठीक है ना। एक कार्ड और लेते हैं। यस, यही आ रहा है। आपकी, आप बहुत ही मासूम हो। देखो one of the deck है द डिवाइन मैस्कुलिन, बिल्कुल वो अपनी पावर में आ रहे हैं, क्योंकि आप उनकी प्रेरणा हो, है ना। और इस प्रेरणा से वो कैसे अपने आप को इंस्पायर नहीं करेंगे, है ना। तो यही बात है। तो अभी के लिए गाइस इतना ही, अपना ख्याल रखिए, take care, bye, God bless you all, love you all, जय माता दी। आपका पर्सन काम कर रहा है अपने ऊपर, उनका हार्ट चक्रा हील हो रहा है, तो आप अपने ऊपर भी काम करो। कुछ चीज़ों को थोड़ी देखो ऐसा है कि हमारे अंदर जो चीज़ होती है हम उसको समझ नहीं पाते हैं, उस चीज़ को समझो और उसको रिलीज़ करो, ठीक है ना। कनेक्शन, बिल्कुल ये कनेक्शन आपका पर्सन फील कर पा रहे हैं, ये कनेक्शन। और ये देखो सोलमेट झाँक रहा है, ये सोलमेट कनेक्शन मानते हैं। ट्विन फ्लेम अगर आप हैं या soulmate, higher level of soulmate है, कनेक्शन में है, तो आपका पर्सन इस कनेक्शन को फील कर रहा है, क्योंकि वो इस डिविनिटी में आ रहे हैं, क्योंकि सेक्रेड वुमन है, क्योंकि आप एक डिवाइन सोल है, आप एक डिवाइन फेमिनाइन है, तो वो भी एक डिवाइन मैस्कुलिन है, और वो इस एनर्जी में आएंगे ही आएंगे, और ये अवेयरनेस उनके अंदर आ रही है, ठीक है। Soulmate back of the story है, सोलमेट मानते हैं वो आपको, और इसी वजह से वो आपके टूवर्ड्स अट्रैक्ट हो रहे हैं फॉर रीयूनियन, है ना। बिल्कुल ये होना ही होना है। तो अभी के लिए गाइज इतना ही। बिल्कुल अपना ख्याल रखिए, जज नहीं करना बिल्कुल भी। डाउनलोड्स होते हैं हम लोगों को तो थोड़ा सा अटक जाते हैं, कोई बात नहीं यार, बता तो रही हूँ ना आपको, समझा तो रही हूँ ना, नहीं समझ में आ रहा तो बताओ मुझे, ठीक है। Okay, God bless you all, जय माता दी, राधे राधे।